हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे general characteristics of phylum Annelida. तो स्टार्ट करते हैं with the habitat. Phylum Annelida के एनिमल्स मोस्टली एक्वेटिक होते हैं, जैसे फ्रेश वाटर एनिमल्स, हिरुडिनेरिया और मैरीन भी हो सकते हैं, जैसे कि कुछ polychaetes like Nereis and Aphrodite. कुछ बोरोइंग एनिमल है, फॉर एग्जांपल एफ्रोडाइट, और कुछ ट्यूबिकोलस हैं जैसे कि कीटोपटेरस, और कुछ मॉइस्ट सॉइल में पाए जाते हैं जैसे अर्थवॉर्म। कुछ एनिमल पैरासिटिक होते हैं, फॉर एग्जांपल हिरुडिनेरिया और पोंटोबडेला। बॉडी सेगमेंट की अगर बात करें तो ये लॉन्ग सिलेंड्रिकल वर्मीफॉर्म और फ्लैटेंड सेगमेंटेड वर्म होते हैं, जिनकी बॉडी एक्सटर्नली डिवाइडेड होती है इनटू द सेगमेंट्स, जिन्हें मेटामेयर्स कहते हैं और सोमाइट्स कहते हैं। रिंग लाइक ग्रूव्स प्रेजेंट होते हैं जो कि एनुलाई कहलाते हैं। इनकी जो बॉडी सिमेट्री है वो बायलैटरल है। ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म्स लेयर प्रेजेंट है इसमें। ऑर्गन सिस्टम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है और इनका जो बॉडी प्लान है वो tube within tube body plan है। नेक्स्ट है बॉडी कैविटी, तो ये ट्रू सिलोमेट्स होते हैं। साइजोसेलिक सिलोम प्रेजेंट होता है इनके अंदर। सिलोम जो है फिल्ड होता है विद the coelomic fluid, जो कि हाइड्रो हाइड्रोलिक स्केलेटन की तरह एक्ट करता है और हेल्प करता है लोकोमोशन के अंदर। लीच के अंदर जो सिलोम है वो रिड्यूस होता है बाय the बोट्रियोइडल टिश्यूज़, और जिसका आ, काम एक्सक्री एक्सक्रीटरी फंक्शन है जिसका काम। सिलोम डिवाइडेड है कंपार्टमेंट में by the transverse septa. Metameric segmentation की बात करें तो जो एक्सटर्नल डिवीज़न है वो एनुलाई कहलाती है, जबकि इंटरनल डिवीज़न जो है सिलोम की वो सेप्टा से होती है। अगर बॉडी वॉल की बात करें तो बॉडी वॉल नॉन काइटिनियस है, लेकिन जो इसकी इनर एपिडर्मिस है उसकी कॉलमनर सेल्स एक क्यूटिकल सिक्रेट करते हैं। इसके अंदर यूनी सेलुलर ग्लैंड प्रेजेंट हैं और सेंसरी सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं। मस्कुलेचर प्रेजेंट होता है जो कि बना होता है टू टाइप जो कि बना होता है स्मूथ मसल फाइबर्स है और दो तरह की मसल फाइबर होती हैं इसमें, आउटर सर्कुलर मसल फाइबर और inner bundle of longitudinal muscle fibre, जो कि प्रोवाइड करती है high contraction power to the annelids. जो इनर मोस्ट लेयर है बॉडी वॉल की वो मेसोडर्मल है, जो कि पैराइटल पेरिटोनियम की तरह एक्ट करती है, लेकिन ये लीचेस के अंदर प्रेजेंट नहीं होती। नेक्स्ट है बॉडी अपेंडेजेस।
सिर्फ जो क्लास पॉलीकीटा है उनके अंदर अनजॉइंटेड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें कि पैरापोडिया कहा जाता है। Locomotory organ, most of the annelids have segmentally arranged chitinous bristles जिन्हें कि सीटा कहा जाता है और एक्ट करते हैं वो लोकोमोटरी ऑर्गन की तरह। जो सीटे हैं या तो वो एम्बेडेड होंगे एपिडर्मल सीटल सैक के अंदर, फॉर एग्जांपल ओलिगिटो ओलिगोकीट्स में इस तरह से एम्बेडेड होते हैं, और या फिर पैरापोडिया के ऊपर होंगे जो कि पॉलीकीट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। लीच के अंदर सक्कर प्रेजेंट होते हैं as the locomotory organ. Skeleton, इनके अंदर मिनरलाइज्ड स्केलेटन की कमी होती है। नेक्स्ट है गट। एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट होती है in the Annelida. Straight tube like structure है जिसका जो डायमीटर है वो डिफरेंट है, वेरी करता है। माउथ प्रेजेंट होता है इंजेशन के लिए एट the anterior and, और एनस प्रेजेंट होता है for the egestion at the posterior, posterior end of the body. इसलिए ये टेललेस एनिमल्स होते हैं। इनमें जो सिलोम है मेसेंट्रीज के थ्रू हो हेल्ड रहता है एक पोजीशन पे, फॉर एग्जांपल इन नारिस, जबकि ट्रांसवर्स सेप्टा की हेल्प से हेल्ड रहेगा एक जगह पे, फॉर एग्जांपल इन अर्थवॉर्म। और लीच के अंदर बोट्राइड बोट्राइडल टिश्यू के थ्रू जो डाइजेशन है वो इंटर और एक्स्ट्रा सेलुलर हो सकता है। नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी ऑर्गन। कुछ एनालिड्स जो एक्वेटिक एनालिड्स हैं वो ब्रैंकियल रेस्पिरेशन शो करती हैं, जैसे कि एम्फीराइट और टेरिबेला के अंदर most of the annelid skin के थ्रू रेस्पायर करते हैं, जिसे कि क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहा जाता है। नेक्स्ट है सर्कुलेशन। मोस्ट ऑफ the जो एनालिड्स हैं या फिर एनालिड्स हैं वो फर्स्ट एनिमल हैं जिनके अंदर ब्लड वैस्कुलर सिस्टम फॉर्म होता है। ज़्यादातर एनालिड्स के अंदर क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम है, for example in oligochaetes and polychaetes. लेकिन जो लीच है उसके अंदर हीमोसिलोमिक सिस्टम प्रेजेंट होता है जिसमें कि हीमोग्लोबिन डिजॉल्व होगा इन दी सिलोमिक फ्लूइड और इंटरकनेक्टेड होगा बाय the हीमोसिलोमिक चैनल्स। इसका जो ब्लड है वो अमीबॉइड ब्लड कार्पसल और प्लाज्मा से बना होता है। जो ब्लड कार्पसल हैं वो रिजेंबल करते हैं विद the leucocytes. Plasma है रेड कलर का प्रेजेंट, प्लाज्मा प्रेजेंट होता है क्योंकि उसके अंदर हीमोग्लोबिन या फिर रिथ्रो क्यूरो क्यूरोनिन प्रेजेंट होता है। एक्सक्रीशन जो है इंटरनली क्लोज प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होती है एनालिड्स के अंदर, लेकिन ये रेयर कंडीशन में है, कुछ ओलिगो पॉलीकीट्स के अंदर ही प्रेजेंट होती है। सिर्फ उन पॉलीकीट्स के अंदर जिनमें सर्कुलेटरी सिस्टम रिड्यूस होगा या फिर एबसेंट होगा, लेकिन जो most most of the annelids उनके अंदर सेगमेंटली अरेंज्ड और कोयल ट्यूबुलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, जिसे कि नेफ्रीडिया कहते हैं। माइक्रोस्कोपिक है और माइक्रोनेफ्रिक ओलिगोकीट्स के अंदर प्रेजेंट होंगी, मैक्रोनेफ्रिक लार्ज साइज की पॉलीकीट्स के अंदर प्रेजेंट होंगी, for example Nereis and leech. Nephridia जो है excretory as well as osmo osmoregulatory काम करती है। नेफ्रीडियम ओपन टाइप होती है, अगर ओपन टाइप है तो उसे मेटानेफ्रीडियम कहा जाएगा और कनेक्टेड होगी with the coelom by ciliated nephrostome. जो नेफ्रीडिया है नारिस और हिरुडिनेरिया में इंटेगुमेंट्री नेफ्रीडिया प्रेजेंट होती है फेरिटीमा में, और ये होंगी एक्टोनेफ्रिक। इसका मतलब है कि जो नेफ्रीडो नेफ्रीडियोपोर है वो डायरेक्टली बॉडी सरफेस पे ओपन हो जाता है, लेकिन जो सेप्टल और फेरेंजियल नेफ्रीडिया है अर्थवॉर्म की वो एंटीरोनेफ्रिक है, मीन्स जो इनका डिस्चार्ज है, वेस्ट मटेरियल है, वो एलिमेंट्री कैनाल में रिलीज़ करते हैं। एक्वेटिक फॉर्म जो एनालिड्स की होती है वो अमोनोटेलिक होती है, फॉर एग्जांपल नेरिस और हिरुडिनेरिया, जबकि जो लैंड पे रहते हैं वो यूरियोटेलिक होते हैं। अर्थवॉर्म एमिनोटेलिक होगा जब वो वेल फेड होगा, लेकिन यूरियोटेलिक होगा जब वो स्टार्व्ड कंडीशन में होगा। क्लोरागोजन सेल प्रेजेंट होते हैं सिलोमिक फ्लूइड के अंदर ओलिगोकीट्स के, जो कि काम करते हैं स्पेशल पेरिटोनियल सेल की तरह। ये एक्यूमुलेट करते हैं वेस्ट मटेरियल को एज कोलैरोगोसोम्स, जो कि डिटैच करते हैं और लीव करते हैं बॉडी से बाहर बाय the dorsal पोर और सेप्टल नेफ्रिडिया, इसलिए इन्हें एसेसरी एक्सक्रीटरी सेल्स भी कहा जाता है। कुछ क्लैर्गोसोम्स काम करते हैं एज ए ग्रेन्यूल्स, जो कि स्टोर करेगा ग्लूकागोन ग्लाइकोजन और yellow cells as hepatocytes of liver. इसी तरह जो बोट्राइडियल टिश्यूज़ हैं लीच के अंदर वो भी एक्सक्रीशन का काम करते हैं। नर्वस सिस्टम जो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम एनालिड्स का बना होता है सरकमफेरेंजियल नर्व रिंग और एक solid double mid ventral and ganglionated nerve cord से। टू नर्व कॉर्ड्स हैं enclosed in the common sheath, जिसे कि एपिनेरियम कहा जाता है। Nerve cord generally has a double ganglionic in each segment. जो ओलिगोकीट्स हैं उसमें जेंट नर्व फाइबर्स प्रेजेंट होती है, जो कि काम करेगी rapid conduction of nerve impulses के लिए। न्यूरॉन्स बाइपोलर, ट्राइपोलर या फिर मल्टीपोलर भी होते हो सकते हैं। सेंस ऑर्गन, इनके अंदर रिसेप्टर ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं टेक्टाइल फॉर्म में या फिर टेस्ट बड, फोटो रिसेप्टर, की स्टेटोसिस्ट के फॉर्म में। जो टेक्टाइल ऑर्गन है जैसे कि प्रोटोस्टोमियल टेंटिकल हैं, प्रोस्टोमियम टेंटिकल पेपि, प्रोस्टोमियल पेपिलाई हैं या फिर पेरिस्टोमियल सिराइज जो नेरिस के अंदर प्रेजेंट होती हैं, एपिडर्मल रिसेप्टर अर्थवॉर्म में और एनुलर रिसेप्टर लीच में प्रेजेंट होंगे। जो टेस्ट बड है buccal receptor in the epithelium of buccal cavity of earthworm और जो न्यूचुअल ऑर्गन्स हैं प्रोस्टोमियम ऑफ नेरिस में। Photoreceptor four simple eye on the prostomium of Nereis, epidermis of the earthworm and five pair of eyes on the dorsal surface of anterior sucker in the leech. Statocyst की फॉर्म में भी ऑलरेडी मैंने बता दिया है। जो नेरिस की आइज़ हैं वो ट्रांसपेरेंट हैं, जेलेटिनियस हैं और रिफ्रैक्टाइल लेंस प्रेजेंट होते हैं। ये इमेज तो नहीं बनाते, लेकिन ये क्या, ये सिर्फ डिटेक्ट करते हैं कि लाइट की इंटेंसिटी में क्या चेंज है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिपोर्ट किया गया है कुछ पॉलीकीट्स के अंदर by the fragmentation and transverse fission के थ्रू। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो मोस्ट ऑफ द एनालिड्स हैं वो यूनिसेक्सुअल या डाइस डायोशियस होते हैं। For example polychaetes like Nereis. कुछ बाइसेक्सुअल मोनोशियस या हर्माफ्रोडाइट होते हैं जैसे कि oligochaetes and hirudins. Gonads temporary present होते हैं इन दी पॉलीकीट्स और परमानेंट होते हैं ओलिगोकीटा के अंदर और हिरुडिन्स के अंदर। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है हिरुडिनेरिया के अंदर और एक्सटर्नल होगी इन दी अर्थवॉर्म और नेरिस। डेवलपमेंट डायरेक्ट होती है in the monoecious form like earthworm और लीच के अंदर free swimming larva, ciliated trochophore larva या फिर डायोशियस फॉर्म होगी इन दी नेरिस। लास्ट रीजनरेशन, जो एनालिड्स हैं उनके अंदर लेस रीजनरेशन पावर प्रेजेंट होती है as compare to planarians. For example जो मेजॉरिटी है एनालिड्स की उसके अंदर कुछ ही बॉडी सेगमेंट रीजनरेट करते हैं, या तो एक एंड से या फिर दोनों एंड से। Number of segment regenerated in species specific means कितने नंबर ऑफ सेगमेंट रीजनरेट करेंगे ये डिपेंड करता है स्पीशीज़ के ऊपर। फॉर एग्जांपल सिर्फ 15 सेगमेंट ही रीजनरेट कर पाते हैं इन दी अर्थवॉर्म। एनालिड्स के अंदर एक इंटरेस्टिंग रीजनरेटिव फिनोमिना है for example in the palaeoloworm, जिसमें कि पोस्टीरियर सेक्सुअल पार्ट जिसे कि एपिटोक कहा जाता है वो बार-बार रीजनरेट करता है ताकि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उसके चांसेस एनहेंस हो सकें। So student, this is all about the general characteristics of phylum Annelida. I hope कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। Thank you.